चिड़िया रानी अपने घर के बाहर धूप सेक रही थी। उसके पंख में गजक थी। वो गजक खाने ही वाली थी। सर्दी के दिनों में धूप सेकते हुए गजक खाने का मजा ही अलग है, इसलिए मुझे सर्दियों का मौसम बहुत पसंद है। चिड़िया गजक खाने ही वाली थी, तभी गोरी का बेटा उसके पंख से गजक लेकर भाग जाता है। वो बहुत तेज उड़ता है। ये तो जग्गू कौवा था। पहले इसके माता पिता मेरी चीजें लेकर भाग जाते थे और अब ये भी उनके जैसा ही करने लगा है। मैं अभी इससे अपनी गज्जक लेकर आती हूँ। फिर छोटी चिड़िया कौवों के घर जाती है। वो तो देखकर हैरान थी। उसकी गज्जक वो पूरा परिवार मिलकर जो खा रहा था। क्यों गोरी कालू, आपने जग्गू को भी अपने जैसा बना लिया ताकि वो दूसरे पक्षियों की चीजें छीनकर घर लाए और तुम दोनों आराम से खाएं।
चिड़िया, मुंह संभाल के बातें करो, और हमें नहीं पता था जग्गू आपकी गज्जक लाया है, वरना हम खाते तो दूर, गज्जक को छूते भी ना।
एक तो मेरी सारी गज्जक खा ली और ऊपर से मुझे ही सुना रहे हो।
चिड़िया, अब क्या तुम हमसे लड़ाई करना चाहती हो? जग्गू कौवा बच्चा है, गज्जक देखकर उसका खाने का मन कर गया होगा। अब चली भी जाओ यहाँ से।
कालू सही कहा, मैं लड़ाई भी नहीं करना चाहती तुम जैसे बुरे कौवों से। मैं जाती हूँ यहाँ से। ये बोलकर चिड़िया वहाँ से चली जाती है।
शाबाश जग्गू बेटे, ऐसे ही अपनी नजर को पैनी रखा करो। जैसे ही कोई पक्षी अच्छी चीज खाता दिखे तो फट से छीन के भाग जाया करो। हाँ जग्गू बेटे, जैसे चिड़िया की गज्जक खा के तो मजा ही आ गया।
फिर जग्गू कौवा अपने मम्मा पापा के जैसे ही करने लगता है। वो सभी की चीजें छीनकर भाग जाता। एक दिन मिट्ठू तोता अपनी पत्नी के साथ बैठा भुट्टे खा रहा था और तभी जग्गू कौवा उनके पास आता है।
मिट्ठू अंकल, मिट्ठू अंकल, वो देखें आपके पीछे क्या है।
मिट्ठू तोता जैसे ही अपने पीछे मुड़ के देखता है तो जग्गू कौवा उसके भुट्टे लेकर भाग जाता है।
जग्गू, कुछ भी तो नहीं है मेरे पीछे। ये क्या, मेरा भुट्टा कहाँ गया? वो जग्गू लेकर भाग गया है मेरा भुट्टा। मैं अभी पकड़ता हूँ उसे। पति जी जाने दें, बच्चा ही तो है जग्गू, और आप मेरे भुट्टे में से आधा भुट्टा खा लें। हरियाली, तुम कहती हो तो जाने देता हूँ। वैसे जग्गू कौवा अब बच्चा नहीं रहा, सब इसके मम्मा पापा के सिखाए हुए काम हैं।
इस तरह से जग्गू वो भुट्टा अपनी मम्मा को दे देता है।
जग्गू बेटा, आज किस पक्षी से छीन के लाए हो भुट्टा? मम्मा मिट्ठू अंकल, मैंने झूठ बोलकर ये भुट्टा छीना। जग्गू, तुम्हारे पापा भी गए हुए हैं, वो भी पता नहीं क्या लेकर आएंगे, तब तक हम ये भुट्टा खा लेते हैं।
ऐसे वो दोनों माँ बेटे मिट्ठू तोते का भुट्टा भी खा लेते हैं। थोड़ी देर बाद कालू कौवा भी किसी पक्षी का भोजन लेकर घर आता है। वो कौवे हर दिन ऐसा ही करते थे। अब तो हद ही हो गई, वो कौवे हमारा भोजन हर रोज छीन कर ले जाते हैं।
हाँ रानो, और कुछ कहो तो उल्टा लड़ने को आते हैं वो कालू गोरी। अब तो कहीं खुले में बैठकर कुछ खा भी नहीं सकते।
हाँ दोस्तों, जग्गू कौवा मेरी गज्जक भी लेकर भाग गया था। मैं उसकी शिकायत करने उसके घर गई थी तो कालू गोरी भी मेरी गज्जक खा रहे थे।
चिड़िया बहन, वो जग्गू कौवा तो अभी बच्चा है, हमें उन दोनों को सबक सिखाना होगा। वही जग्गू से भोजन छीनने को कहते हैं।
मिट्ठू कबूतर, हम एक काम करते हैं, मैं भोजन का लालच देकर कालू गोरी को घर के अंदर बुलाऊंगी और फिर बाहर से दरवाजा बंद कर देंगे।
हाँ चिड़िया, तुम अपने भोजन चोरी होने का इल्जाम दोनों पर लगाना, फिर जंगल के सभी पक्षी मिलकर कालू गोरी की खूब पिटाई करेंगे, उन्हें अच्छा सबक सिखाएंगे।
हाँ चिड़िया बहन, और तुम अपना पूरा भोजन मेरे घर में छुपा देना, कहीं वो शैतान कौवे सब ना खा जाएं।
इस तरह से वो कालू गोरी को पकड़ने की योजना बना लेते हैं और चिड़िया अपना सारा भोजन मिट्ठू के घर में रख देती है, मगर उनकी सब बातें गोरी कौवी छुप छुप के सुन रही थी।
अच्छा तो ये सब मिलकर मुझे और कालू को घर में बंद करके मारना चाहते हैं। मैं भी इनको बता दूंगी हम कौवे क्या चीज हैं।
ऐसे उन कौवों का परिवार पहले से ही सावधान हो जाता है और वो भी उनके साथ चाल चलते हैं।
जग्गू, जब हम चिड़िया के घर में जाएं तो सब पक्षियों का ध्यान हम पर होगा और तुम उस समय मिट्ठू के घर से चिड़िया का सारा भोजन लेकर भाग जाना। और जग्गू, तुम जाते जाते चिड़िया के घर की खिड़की खोलना मत भूल जाना, वरना हमें सबकी मार खानी पड़ेगी।
फिर अगले दिन रानो चिड़िया गोरी कालू को सुनाते हुए बोलती है, मिट्ठू भैया, मिट्ठू भैया, मैं अपनी माँ से मिलने जा रही हूँ, वो अचानक से बीमार पड़ गईं, तो आप मेरे घर का ध्यान रखना, ढेर सारा भोजन है मेरे घर के अंदर, कोई चोर ना ले जा पाए। ठीक है भैया, कोई चोर ना ले जा पाए।
चिड़िया बहन, आप आराम से जाएं, हम घर का पूरा ध्यान रखेंगे।
इतना कहकर चिड़िया वहाँ से चली जाती है।
चले चले मिट्ठू जी, अब क्या हम पूरा ही दिन चिड़िया के घर की रखवाली करेंगे? हाँ हरियाली, चलो मैं भी घर जाके अपनी कमर सीधी करूँगा।
ऐसे बोलकर मिट्ठू और हरियाली भी वहाँ से चले जाते हैं। वो सब दूर पेड़ के पीछे छुपे बैठे थे और सबकी नजरें चिड़िया के घर पर ही थीं।
चले कालू, अब हमें चिड़िया के घर के अंदर जाना होगा, तभी जग्गू मिट्ठू के घर से भोजन ले पाएगा।
फिर कालू गोरी चिड़िया के घर के अंदर चले जाते हैं। तभी सभी पक्षी भागे भागे वहाँ आते हैं।
यहाँ तो मुझे भोजन कहीं नहीं दिख रहा, कहाँ छुपाया होगा मिट्ठू अंकल ने चिड़िया आंटी का भोजन?
ऐसे जग्गू कौवा मिट्ठू के घर में भोजन ढूंढता रह जाता है। इधर कालू गोरी तो खिड़की खोलने का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे।
गोरी, जग्गू कहाँ रह गया? इतना समय तो नहीं लगता भोजन लेकर यहाँ आने में। कालू, कहीं जग्गू भोजन लेकर सीधा घर पे तो नहीं चला गया और बाहर से कुंडी खोलना भी भूल गया है। अगर ऐसा हुआ तो गोरी, आज हम बहुत मार खाने वाले हैं, एक भी पक्षी नहीं बचाएगा हमें, सब मिलके बदला लेंगे हमसे। नहीं नहीं कालू जी, तुम खिड़की तोड़ने की कोशिश करो, मैं मार नहीं खाना चाहती।
फिर कालू कौवा खूब जान लगाता है, मगर खिड़की तोड़ने में तो नाकाम रहता है। बाकी सभी पक्षी भी अपने पंखों में डंडा लेकर घर में घुस जाते हैं। चोर कौवो, मेरी खिड़की बहुत मजबूत है, ऐसे नहीं टूटेगी।
आज इन दोनों को छोड़ना मत, बहुत बहुत भोजन ले लेकर भागे हैं ये लड़ाकू कौवे। गोरी, अब तो मर गए, जग्गू ना जाने कहाँ चला गया हमें यहाँ छोड़कर।
गोरी, जैसे तुमने हमारी बातें सुनी थी, ठीक वैसे ही मिट्ठू ने आपकी बातें भी सुन ली और तुरंत ही अपने घर से सारा भोजन कबूतर के घर छुपा दिया। वो तो चिड़िया की बात से बहुत हैरान थे। फिर वो सब मिलकर कालू गोरी की खूब पिटाई करते हैं।
गोरी, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, ना भोजन चुराने का लालच करती और ना हम इनके जाल में फंसते। मर गए। कालू, मुझे क्या पता था इस मरे मिठू ने हमारी बातें सुन ली।
ऐसे दोनों कौवों को दूसरे पक्षियों का भोजन छीनकर खाने की सजा मिलती है। आज रानो चिड़िया अपने बेटे कुक्कू को लेकर बाजार गई थी। कुक्कू बेटा, आप ये थैला पकड़े, मैं कबूतर चाचा से सब्जियों के बीज लेती हूँ। फिर रानो कबूतर से तरह तरह की सब्जियों के बीज खरीदती है। तभी कुक्कू उल्लू की दुकान पर जाकर खड़ा हो जाता है, जो कि गरम गरम मूंगफलियाँ सेक रहा था। रानो अपना काम खत्म करके कुक्कू के पास आती है। चलें कुक्कू बेटा, मैंने सब्जियों के बीज खरीद लिए, अब घर चलें। मम्मा, आप मुझे मूंगफली दिला दें, मेरा मूंगफली खाने का बहुत मन है। हाँ कुक्कू, क्यों नहीं। उल्लू जी, मेरे बेटे को पाँच रुपए की मूंगफली दे दो।
अरे चिड़िया, पागल हो गई हो क्या जो पाँच रुपए की मूंगफली मांगती हो? कम से कम बीस रुपए की कहो, पाँच का जमाना नहीं रहा अब।
ये क्या बोल रहे हो? पहले तो हम पाँच रुपए की ही मूंगफली खरीदते थे, फिर अचानक से क्या हुआ?
वो जमाना गया, अब मूंगफली दो सौ रुपए किलो है। जाए यहाँ से, मेरा समय और जाया ना करें।
मम्मा मुझे बीस की ही मूंगफली दिलाएं, मुझे मूंगफलियां ही खानी हैं। फिर रानो कुक्कू को बीस रुपए की मूंगफली दिला देती है और बीज वाले दुकानदार के पास जाती है। कबूतर चाचा जी, मैंने अभी अभी जो आपसे बीज खरीदे थे वो वापस ले लो और मुझे मूंगफलियों के बीज दे दो। अब मैं मूंगफली की खेती करना चाहती हूँ।
अरे वाह, क्या विचार किया है। मूंगफली इस बार बहुत महंगी है और किसानों ने बहुत कम मात्रा में उगाई है। तुम मूंगफली की खेती करके हर बार से ज्यादा मुनाफा कमा पाओगी।
यही सोचकर तो विचार बदला है मैंने। अब जल्दी से मुझे मूंगफली के बीज दे दें, मैं चलती हूँ। फिर रानो मूंगफली के बीज लेकर सीधा अपने खेतों पर जाती है और कुक्कू मूंगफलियाँ खाता हुआ गोरी के घर जाता है। जग्गू चलें, अब हम नदी पर खेलने चलते हैं।
कुकू, आप तो मूंगफलियाँ खा रहे हो, जरा दिखाओ तो कैसी हैं ये मूंगफली।
ऐसे कहते हुए गोरी कुक्कू की सारी मूंगफलियां ले लेती है और उसे तो दो चार मूंगफली ही वापस देती है।
कालू ये ले, आप भी मूंगफली चखें। वैसे कुकू बेटे, आपकी मम्मा क्या कर रही हैं?
आंटी जी, मेरी मम्मा मूंगफली की खेती कर रही हैं इस बार, तो वो खेतों पर मूंगफली ही बोने गई हैं। ऐसे कहकर कुक्कू जग्गू के साथ खेलने चला जाता है।
गोरी, इस बार तो हमारे मजे ही मजे हैं, चिड़िया के खेत से खूब मूंगफली खाया करेंगे। हाँ कालू जी, मैं तो अपने मायके भी भिजवा दूंगी, ऐसे मेरी बहुत वाह वाह होगी।
ऐसे वो दोनों भी खुशी मनाते हैं। रानो चिड़िया अपने खेत में मूंगफलियां बो देती है। यहाँ का सारा काम तो हो गया, अब जल्दी से अपने खेत को पानी भी लगाती हूँ। ऐसे रानो चिड़िया अपने खेत की खूब देखभाल कर रही थी। वो समय समय पर पानी देती। इस तरह से समय गुजरता गया और रानो के खेत में मूंगफलियां लग जाती हैं।
गोरी, हमारा इंतजार खत्म हुआ, चिड़िया की मूंगफली की फसल पक चुकी है। अब जल्दी से जाओ और चिड़िया के खेत से खूब मूंगफली तोड़ के लाओ। गोरी, मूंगफली पौधे के ऊपर नहीं लगती, जो गया और तोड़ के ले आया। जमीन से खोद के लानी होगी और इसमें वक्त लगेगा, इसलिए रात हो जाने दो, तब आराम से लाऊंगा। ठीक है ठीक है, मगर ढेर सारी मूंगफलियां लाना। मैं कल अपने माँ के घर जाऊंगी और सबसे तुम्हारी वाह वाह करवाऊंगी।
ऐसे वो दोनों रात होने का इंतजार करते हैं और देर रात होते ही फावड़ा लेकर रानो के खेत में चले जाते हैं।
गोरी, मैं फावड़े से पौधे को उखाड़ूंगा और तुम जल्दी से मूंगफलियों को इस टोकरी में भरती जाना। ठीक है, आप थोड़ा जल्दी जल्दी पंख चलाना।
फिर कालू कौवा फावड़े से मिट्टी हटाता है और जमीन के अंदर से मूंगफलियां बाहर करता है। गोरी तो बहुत जल्दी जल्दी मूंगफलियां टोकरे में भर रही थी।
बस गोरी बस, मुझसे और नहीं खोदा जाता, मैं थक गया और ये मूंगफलियां तो काफी हैं। अब चलो कालू, थोड़ी देर और फावड़ा चला लो, अभी ये मूंगफली कम है, मैंने अपनी माँ के घर भी जाना है।
कालू कौवा थोड़ा सांस लेकर और मूंगफलियां उखाड़ता है और वो काफी सारी मूंगफली लेकर घर आते हैं। गोरी, आप इतनी सुबह सुबह कहाँ जा रही हो?
रानो, मैं अपनी माँ को देखने जा रही हूँ, कुछ दिनों से उनकी तबीयत खराब है।
गोरी, आप अपनी माँ के लिए गरम गरम मूंगफलियां ले जाओ, कहना रानो ने अपने खेत से भिजवाई हैं।
अब इतना कहती हो तो ले जाती हूँ, वरना मैं तो चमचम काका की दुकान से गुलाब जामुन खरीदती।
गोरी बहन, आप इस बोरे में क्या ले जा रही हो?
बोरे बोरे में तो कुछ भी नहीं ले जा रही, बस मेरे और जग्गू के पुराने गर्म कपड़े हैं। सोचा अपनी भतीजी और भतीजा को दे दूंगी। अब चलती हूँ मैं, बहुत देर हो गई।
ऐसे कहकर गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है।
माँ, जी भर के मूंगफली खाएं और पड़ोसियों को भी दें। मेरे कालू ने पूरे खेत में मूंगफली बोई है। गोरी बेटा, कालू दामाद ने तो बहुत अच्छा किया, मैं अभी सबको देकर आती हूँ। रुको माँ, मैं भी चलती हूँ, इसी बहाने सबसे मिल भी लूंगी।
फिर वह दोनों अपने पड़ोस में मूंगफली बांटना शुरू करती हैं।
गोरी, आपके पति तो बहुत अच्छे हैं जो हम सब के लिए मूंगफली भिजवाई, वरना पड़ोसियों के लिए चीजें तो कोई नहीं भिजवाता।
हाँ हाँ, और क्या तुम्हारे पतियों जैसे हैं जो सारा सारा दिन ताश खेलते हैं। चले माँ, अब लीला ताई के घर चलते हैं।
ऐसे सेखी मारते हुए गोरी सबको मूंगफलियां देती है।
गोरी बेटा, कालू दामाद जी को धन्यवाद कहना। ठीक है माँ, अब मैं चलती हूँ। कालू अकेला है घर में, और मूंगफलियाँ खत्म होते ही फोन कर देना, मैं फिर से आ जाऊंगी।
ऐसे कहकर गोरी अपने जंगल आती है और कालू कौवा उससे कहता है,
गोरी, अपने मायके में तो ढेर सारी मूंगफली दे आई, और मेरे रिश्तेदारों में कौन पहुंचाएगा? तुम तुम पहुंचाओगे और कौन जाएगा? ठीक है तो मैं कल ही जाऊंगा, अब जल्दी से चलें चिड़िया के खेत पे।
ऐसे फिर से वो दोनों चिड़िया के खेत पर चले जाते हैं और ढेर सारी मूंगफलियां ले आते हैं। अब तो वो हर रोज किसी न किसी के घर मूंगफलियां भेजने लगे थे और चिड़िया को अपनी मूंगफली चोरी होने का शक होता है। मैंने तो कल यहाँ तक मूंगफली उखाड़ी थी और आज खुदाई कितनी आगे बढ़ गई है। लगता है मेरे खेत में कोई चोरी करने आता है, मुझे पता लगाना होगा। ऐसे सोचकर चिड़िया अपने खेत पर पहरा देने का विचार करती है।
कालू जी, मेरी सुनीता बहन का फोन आया था, उसे भी मूंगफलियों की खबर हो गई है तो मंगा रही है। गोरी, कुछ दिन शांत रहे, चिड़िया को शक होने लगा है, हम थोड़े दिन बाद चलेंगे मूंगफली लेने। कालू जी, मेरी बहन सुनीता मेरे बारे में क्या सोचेगी? नहीं नहीं, हम आज ही चलेंगे।
गोरी कालू की बात ना मानते हुए चोरी करने चली जाती है। वो काफी सारी मूंगफली उखाड़ लेते हैं। तभी रानो भी अपने खेत पर पहरा देने आ जाती है और चोर चोर का शोर मचाती है, जिससे बाकी पक्षी भी इकट्ठा हो जाते हैं। रात के अंधेरे में कालू गोरी को खूब मार लगती है। छी कालू गोरी, तुम मेरे खेत से चोरी करते हो, मैंने सोचा भी नहीं था।
चिड़िया बहन, इन दोनों को ऐसे बात समझ नहीं आएगी, दोनों को पुलिस के हवाले कर दो।
हाँ मिट्ठू तोते, तुम एकदम ठीक कहते हो, इन दोनों को तो पुलिस में ही देना चाहिए। ऐसे यहाँ रहकर तो ये कभी नहीं सुधरते, हर बार भूल जाते हैं।
नहीं नहीं कबूतर, हमें जेल नहीं जाना, हमें छोड़ दें। आज के बाद पक्का याद रखेंगे और कभी चोरी नहीं करेंगे। चिड़िया चिड़िया, आप इस कबूतर को समझाएं, हमें जेल ना भेजो।
मुझे पुलिस से बहुत डर लगता है।
नहीं गौरी, इस बार मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगी। कबूतर भैया, आप जल्दी से पुलिस को बुलाएं और इन्हें जेल में बंद करवा दें, वरना ये शांति से मुझे एक मूंगफली नहीं बेचने देंगे। फिर कुछ देर में पुलिस आ जाती है और दोनों को ले जाती है और इस तरह से कालू गौरी को सजा मिल जाती है। आपका धन्यवाद।